हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आठवीं के maths में आपको पढ़ाने वाली हूँ चैप्टर नंबर 17, जिसका नाम है वृत्त, जीवा एवं चाप। तो वृत्त से संबंधित महत्वपूर्ण कुछ परिभाषाएं हैं, जैसे वृत्त की जीवा, वृत्त की परिभाषा, वृत्त की परिधि, वृत्त का व्यास, वृत्त के चाप। तो ये सारी परिभाषाओं का एक Video बनाकर मैंने जो है अपलोड किया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाकर ये सारे अच्छे अच्छे Video आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ आपके जो है Chapter 17 का जो है ये टॉपिक। तो यहाँ पे कुछ बुक में दिया हुआ है, छोटा सा प्रश्न दिया हुआ है जो आपने पिछले साल पढ़ा हुआ है, उसको रिवीजन तो देख लेते हैं इसमें क्या करना है। जैसे दिया है कि संबंधित आकृति में निम्नलिखित खाली जगह भरी है, तो ये मैंने पिछले साल पढ़ाया था, तो यहाँ पे ऑलरेडी भर दिया है। तो आपको समझा देते हैं कि रेखाखंड ये एक वृत्त बनाया गया है जिसमें कुछ चीज़ों के नाम दिए गए हैं, उसी से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। तो मैं विभू मिश्रा आपका स्वागत करती हूँ मेरे YouTube चैनल basic class में, और Video को लास्ट तक देखिएगा, like share और subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम रहेगी, डाउट रहेगा या फिर आपको Video कैसा लगा वो सब कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। तो यहाँ पे देखिए दिखा लिखा है रेख ओ डी वृत्त की त्रिज्या है। क्यों है ये ओ से डी जो होता है वृत्त, ये क्या होती है, वृत्त की त्रिज्या होती है, ठीक है। इसके बाद रेख ए बी वृत्त का व्यास है। ए और बी जो वृत्त के दोनों परिधि पर केंद्र से होकर मिलता है वो वृत्त का क्या होता है, व्यास होता है। तो ए बी वृत्त का क्या हो गया, व्यास हो गया। रेख पी क्यू वृत्त की, यहाँ पी क्यू मतलब वृत्त व्यास को छोड़कर कहीं से भी मिलने वाली रेखा को क्या बोलते हैं, जीवा बोलते हैं। तो पी क्यू वृत्त की जीवा है, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद दिया हुआ है कि कोण डी ओ बी केंद्रीय कोण है। क्यों, डी ओ बी केंद्र से होकर जाता है तो यहाँ पे इसको केंद्रीय कोण बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे लघु चाप में ए एक्स डी दिया हुआ है, ए एक्स डी ये छोटा चाप है, ठीक है। फिर चाप B D, A X D में क्या है, कौन कौन सा चाप है, चाप बी डी, बी और डी दिया हुआ है, फिर चाप ए और पी दिया हुआ है, ठीक है फ्रेंड। फिर चाप पी और क्यू दिया हुआ है और चाप बी और क्यू दिया हुआ है। ये सारे चाप लघु चाप होते हैं। उसके बाद दीर्घ चाप होते हैं जो बड़े चाप होते हैं, जिसमें कि चाप P A B, P A और बी, यहाँ से यहाँ तक ये क्या है, बड़े चाप है, तो इसमें चाप बड़े ये हो गया यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद चाप पी डी क्यू, ये जो पी है और डी, पी डी और क्यू, ये बड़े चाप हो गए, और एक बड़ा चाप हो जाएगा ए बी पी, ए से बी, बी से पी, ये क्या हो जाएंगे, बड़े चाप हो गए। इसके बाद अर्धवृत्त का चाप ए डी बी होगा, मतलब ये वृत्त को दो भागों में बांट दिया, इधर का चाप अलग हो जाएगा, इधर का अलग हो जाएगा, तो अर्धवृत्त का चाप हो जाएगा। तो ए डी और बी में क्या हो जाएगा, ए और दूसरा हो जाएगा ए पी बी, एक इधर अर्धवृत्त का चाप हो गया और ए पी बी इधर अर्धवृत्त का चाप हो जाएगा। एम चाप डी बी जो होगा, चाप डी बी जो चाप डी और बी में बनेगा उसमें बनने वाला कोण डी ओ बी होगा, ठीक है। और डी ए बी में बनने वाला कोण डी ए और बी इस चाप में बनने वाला जो कोण होगा वो 360 माइनस क्या हो जाएगा, डी डी ओ बी हो जाएगा। तो ये ए इसका मान निकल जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो इस तरीके से इसमें कुछ चीज़ें फिल करनी थी। इसके बाद आपका बुक में दिया हुआ है वृत्त की जीवा का क्या गुणधर्म होता है। तो यहाँ पे पहला टॉपिक क्या दिया हुआ है वो देख लेते हैं कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब उस जीवा को समद्विभाजित करता है। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये एक हमारा वृत्त है, हम्म, ये वृत्त का केंद्र है, ठीक है, और ये क्या हो गई वृत्त की जीवा, ठीक है। तो वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब, अब ये जीवा पर जो हम लंब डालेंगे, ये मान लीजिए मैंने क्या कर दिया, इसका नाम ए लिख दिया, इसका नाम बी लिख दिया, ठीक है। तो इस पे जब हम लंब मतलब क्या होता है नब्बे अंश का कोण, लंब को क्या बोलते हैं नब्बे अंश का कोण, जब हम इसको लंब डालेंगे, इसका नाम मैंने पी लिख दिया, तो ये जब नब्बे अंश का कोण बनेगा तो ये क्या लिख बोला कि जीवा को समद्विभाजित करता है, यानी कि ए बी को समान दो भागों में विभाजित करता है, ठीक है। तो यही चीज़ हमें समझनी है कि ये चीज़ आपको याद कर लेनी है कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। इससे संबंधित जो है आपको आने वाले प्रैक्टिस सेट में जो है आपको प्रॉब्लम सवाल मिलने वाली है। इसी में दूसरा दिया हुआ है कि वृत्त के केंद्र से तथा वृत्त, वृत्त के केंद्र से तथा वृत्त में स्थित जीवा के मध्य बिंदु को जोड़ने वाले रेखाखंड उस जीवा पर लंब होता है। यही चीज़ है, बस इसको घुमाकर दूसरा पॉइंट कर दिया है। तो यहाँ पर क्या हम लिखेंगे कि मान लीजिए ये क्या है, वृत्त है, ठीक है। अब इस वृत्त के, इस वृत्त के केंद्र, ठीक है, से तथा मान लीजिए वृत्त में स्थित जीवा, इसमें स्थित जीवा ए है, इसका नाम है ए बी, ठीक है, और ये वृत्त का केंद्र हो गया। तो वृत्त के केंद्र से जीवा के मध्य बिंदु को जोड़ने वाली, इसका मध्य बिंदु क्या हो गया, ये हो गया, इसका नाम मैंने पी लिख दिया। तो केंद्र से मध्य बिंदु को जोड़ने वाली जो रेखा होती है, जो रेखा खंड होता है, वो जीवा पर लंब होता है। तो ऑब्वियसली ये जी, जीवा पर क्या होगा, लंब हो जाएगा, यानी कि नब्बे अंश का कोण बनाएगा। तो ये दो जो है आपको प्रमेय जैसा दिया हुआ है आपको समझना होगा। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको याद कर लीजिए और अच्छे से दिमाग में रख लीजिए, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद हम देखते हैं कि इसी क्रम में क्या दिया हुआ है, आपके बुक में एग्जाम्पल दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए पहला एग्जाम्पल क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे ओ केंद्र वाले वृत्त में जीवा पी क्यू की लंबाई, मतलब पी और क्यू की लंबाई सात सेमी है तथा ओ टी लंब जीवा पी टी पर, जो ओ ए है, सॉरी ओ ए है, पी क्यू पर क्या है, लंब है, तो ए पी का मान बताइए, ए और पी का इसका मान बताना है। ये पूरा जो है सात है तो इसका मान आधा हो जाएगा, दो होगा, क्योंकि वे समद्विभाजित करते हैं। तो यही पे देखिए बिंदु ए मध्य बिंदु है तो पहला प्रमेय हमने पढ़ा था कि जो है आ, क्या पढ़ा था कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, तो समान दो भागों में बांटेगा तो पी ए का मान बराबर होगा एक बट्टा दो पी क्यू का मान, तो पी क्यू का मान सात दिया हुआ है तो दो से भाग देंगे तो तीन दशमलव सात तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। ये तीन दशमलव पाँच होगा यहाँ से यहाँ तक की दूरी। ठीक है फ्रेंड, इसी तरह से दूसरा सवाल भी आपके बुक में दिया हुआ है कि ओ केंद्र वाले किसी वृत्त की त्रिज्या दस सेमी है, उस वृत्त की एक जीवा केंद्र से छः सेमी दूरी पर हो तो उस जीवा की लंबाई बताइए। ये जो है त्रिज्या कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर दिया हुआ है। ठीक है फ्रेंड, और उस वृत्त की एक एक जीवा केंद्र से छः मीटर, ये वाला मान छः सेंटीमीटर की दूरी है, तो उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो ये जीवा का मतलब पहले हम इतने का मान जब ज्ञात कर लेंगे तो इसका डबल कर देंगे तो हमें ए बी का मान ज्ञात हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगेगा। हमें पता है कि ये त्रिभुज है, ठीक है, त्रिभुज जैसा बन रहा है, तो हमें पता है कि पाइथागोरस प्रमेय में यहाँ पे जो आपको पॉइंट्स लिखने हैं, देखो वृत्त के केंद्र से दूरी पर उस जीवा पर खींची गई लंब रेखा की लंबाई, तो यहाँ पे देखिए हमें त्रिभुज, हमें पता है कि जब दो भुजाओं का मान ज्ञात हो तो तीसरी भुजा का मान पाइथागोरस प्रमेय से ज्ञात कर सकते हैं। सूत्र होता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर धन आधार का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर कितना दिया हुआ है, दिया हुआ है दस का स्क्वायर बराबर लंब छः का स्क्वायर धन पी बी का स्क्वायर कर लेंगे, तो दस का स्क्वायर में से छः का स्क्वायर घटा देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे लिख लेंगे तो पी बी का स्क्वायर बराबर दस स्क्वायर माइनस छः स्क्वायर, जब ये इधर से इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। फिर क्या होगा, A A square minus B square का सूत्र होता है एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। ठीक है फ्रेंड, तो दस धन छः बराबर सोलह हो जाएगा, दस में से चार गया छः, अरे सॉरी दस में से छः गया चार, तो सोलह गुणे चार हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे चौंसठ हो गया, तो चौंसठ का जब ये स्क्वायर के मान जब करड़ी में निकालेंगे तो आठ अट्ठे चौंसठ, इसका वर्गमूल आठ होता है, तो पी बी का मान आठ हो गया। ठीक है फ्रेंड, पी बी का मान आठ हो गया। अब पूछ रहा है कि सवाल में क्या पूछा है, जीवा की लंबाई बताइए, तो पी बी का आठ है तो आठ गुणे दो, ए बी का मान सोलह सेंटी सोलह सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, आठ का दुगुना कर देंगे तो इस तरीके से हमारा ये सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड इस अब लेक्चर नंबर टू में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम जो है 17.1 का पूरा प्रश्न संग्रह का ये यहाँ पर देखिए इस तरीके से दो गुणे आठ करके सोलह, दो गुणे आठ करके ये सोलह आंसर दिया हुआ है। हम 17.1 का पूरा प्रश्न संग्रह तीन चार सवाल दिए हुए हैं, सबको सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए friends bye, thank you for watching.